मेहुल घर पर बैट कर टीवी देख रहा था, कभी एक न्यूस चल रही थी अभी अभी खबर आ रही है कि सुपारी किलर अक्की अरोरा की पुलिस एंकाउंटर में मौत हो गई है अक्की अरोरा को पुलिस अरेस्ट करके लेके जा रही थी तबी अचानक पुलिस की गाड़ी का अक्सिडेंट हो गया अक्सिडेंट का फाइदा उठाकर अक्की अरोरा पुलिस की रिवालवर छीन कर भागने की कोशिस की तो मजबूरन पुलिस को उसका एंकाउंटर करना पड़ा न्यूस खतम होते ही मेहूल को एक फोन आता है और मेहूल अपोजिशन पार्टी के निताजी से मिलने पहुच जाता है निताजी मेहूल से कहते है डेटेक्टिव मेहूल अक्की अरोरा का एंकाउंटर बस एक बहाना है अगर वो जिन्दा रहता तो बहुत सारे मिनिस्टर्स की कुर्शी हिल सकती थी इसलिए उसे जान मुझकर एंकाउंटर के बहाने से मारा गया है इसकी पोल खोल अब तुमें ही करनी होगी हम तुमें फुल सपोर्ट करेंगे एंकाउंटर की फिल्मी कानी सुनने के बाद ही मुझे पता चल गया था यह एंकाउंटर फेक है अब बस इसे प्रूफ करना है मिहुल अपने काम पे लग जाता है वो पुलिस स्टेशन जाकर एसी पी से बूचताच करता है हमारी तीन गाडिया थी बीच की गाड़ी में अक्की अरोरा एक कॉंस्टेबल के साथ था सबसे पीछे की गाड़ी में मैं इंस्पेक्टर के साथ था सबसे आगे की गाड़ी में दो कॉंस्टेबल थे और इंस्पेक्टर था कभी अचानक सामने से एक ट्रक आया और सामने वाली कारी से टकरा आ गया हम बहार निकले तोसी का फाइदा उठाके अक्के अरोरा रिवॉल्वर लेके भाग निकला और मदबूरन हमें उसका एंकाउंटर करना पड़ा ACP की बात सुनकर मेहूल घटना स्टल पे बहुत जाता है क्या आप घटना स्टल को देखके बता सकते है ACP की बाते सही थी या गलत मेहूल की नजर एक बोट पे जाती है जिस पर साफ साफ लिखा था Only for small vehicles मतलब इस रास्ते पर ट्रक नहीं आते है ACP जूट बोल रहा था तब ही मेहूल को उसके खबरी का फोन आता है वो मेहूल से कहता है Sir, अक्यारोरा की post-mortem रिपोर्ट आई है अक्यारोरा कोरोना पॉजटिव था ये कबर सुनते ही मेहूल तुरन पुलिस टेश्ट क्या क्रिमिनल था वो पलत जपकते ही गाड़ी से भाग गया वो तो ACP सर ने टोक दिया नहीं तो हाथ नहीं आता था ACP साब कहा है उनकी तबेर ठीक नहीं है वो City Hospital गए है चेक अप के लिए मेहूल तुरन City Hospital पहुच जाता है और वहाँ डॉक्टर से मिलता है तो डॉक्टर मेहूल को बताता है कि ACP साब कोरोना पॉजिटिव है तो वो उनसे नहीं मिल चकता ये सुनते ही मेहूल समझ जाता है कि क्या गरबढ है क्या आपको कोई क्लू मिल रहा है सोचिए, समझिए समय चाहिए तो वीडियो को पॉस्ट कीजिए इसका मतलब ACP ने मुसे जूट कहा था अक्की अरोरा के साथ गारे में कॉंस्टेबल नहीं बलकि ACP साब थे अक्की अरोरा कोरोना पॉजिटिव निकला और ACP भी कोरोना पॉजिटिव अगर अक्की अरोरा के साथ वो कॉंस्टेबल रहता तो हॉस्पिटल में ACP नहीं वो Constable एडमिट रहता तभी मेहुल को एक और फोन आता है और मेहुल अक्की अरोरा के पत्नी से मिलता है नेहा मेहुल को बताती है कि अक्की को अरेस्ट करने उस दिन सिर्फ ACP आये थे पूरी पुलिस फोस नहीं आई थी तो मेहुल कहता है हाँ मैं ये जानता हूँ ACP ने जूट कहा था कि तीन गारिया थी गारी एक ही थी जिसमें अक्की और ACP ही थे अगर टीम होती तो बाकी लोगों को भी कोरोना पॉजिटिव हो सकता था और उस रास्ते पे ट्रक कर सवाल ही नहीं होता फिर गारी और ट्रक का एक्सिडेंट कैसे हो सकता है ये सब ACP का प्लान है और बाकी पुलिसिस में शामिल है आप मुझे ये बताए कि उस दिन ऐसा क्या हुआ था निहा उसे बताती है कि उस दिन अक्की घबराता हुआ घर पे आया उसने ACP को फोन कर दिया है और वो सरेंडर करने वाला है सरेंडर करने के भाद ये उसका इलाज हो पाएगा लेकिन मैंने उसे सरेंडर करने से मना कर दिया लेकिन उसने नहीं सुना उसको कोरोना का डर हो गया था और वो उससे बचना चाता था और तभी गंटी बचती है और ACP आ जाता है अकी तुम्हे मेरे साथ चलना होगा और अकी निकल जाता है फिर निया कहती है क्योंकि ACP अकेले आया था अक्की को लेने मतलब उसका एंकाउंटर उसी ने किया है हाँ मुझे भी यही लगता है और वहाँ से चला जाता है मेहुल उस होटल में जाता है और होटल वाले से पूछता है दो दिन पहले यहाँ पर एक एंकाउंटर हुआ था क्या आपने ये देखा था सहाब हमारा ध्यान तो बस कस्टमर्स में रहता है अब उस दिन क्या हुआ हमें नहीं पता तभी होटल में तो लड़की आ गए चाचा एक च अचा शौट भी लिया लेकिन आज डिरेक्टर ने देखा कि एक पुलिस की गारी शौट के बीच में आ गई अब वापस पूरा सीन करना पड़ेगा पुलिस की गारी मैं डिटेक्टेव मेहू लोग क्या में वह फूटेज देख सकता हूँ हाँ हाँ आप फूटेज देख निता जी मेहूल को कहते हैं क्या सबूत है तुमारे पास कल ही सीनियर जजेज और ऑफिसर्स को बिलाता हूँ उनके सामने सबूत दो अगले दिन मेहूल कमीटी के सामने पोहच जाता है वहाँ निता जी सीनियर जजेज और ऑफिसर्स मौजूद होते हैं मिस्टर डेटेक् अक्य अरोरा ने भागने की कोशिश की और मजबूरन उसका एंकाउंटर करना पड़ा ये सब कुछ जूट है अक्य अरोरा बहुत सारे मिनिस्टर्स के राज जानता था इसलिए उसका एंकाउंटर किया गया है तुम ये कैसे कह सकते हो इसको प्रूफ करो तभी मेहुले पुलिस की गाड़ी को ध्यान चे देखिए बस एक ही गाड़ी है और गाड़ी में सिर्फ पूरी पुलिस फोर्स नहीं सिर्फ अक्यले एसेप आये थे और उस रोट पे हेवी वीकल्स भी अलाउड नहीं है तो फिर ट्रक से अक्सिडेंट हो ही नहीं सकता और एक और चीज सिर्फ ACP को को रोना हुआ बाकी फोर्स को क्यों नहीं हुआ जो कॉंस्टीबल्स अक्की के साथ थे उनको भी कुछ नहीं हुआ फिर मेहुल जैजर्जज़ को कहता है ये फुटेज देखिए फुटेज में ACP गाड़ी का दर्वाजा खोलता है और अक्की को कहता है भाग अक्की भाग। अक्की गाड़ी से उतरता है और भागने की कोशिश करता है। तब ही ACP पीछे से उसे गोली मार देता है। सर इससे प्रूब हो गया। यह सब ACP नहीं किया है। जजेस कंविंस हो जाते हैं और ACP को तुरण सस्पेंड कर देते हैं। केस सौल्ड डिटेक्टिव मेहुल रॉक्स इसी बाद पर चल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजे। चलिए अगली पहली देखते हैं। सोहन का उसके घर पे मर्डर हो जाता है। केस की छान बिन करने डिटेक्टिव मेहुल पहुच जाता है। मेहुल को बॉड़ी के पास ही मर्डर वेपिन मिल जाता है। उस पे मर्डर के फिंगरप्रिंट्स के निशान भी मिल जाते है। मेहुल सोहन का वालिट डिखता है। तो उस पे सोहन ने मर्डर को सरकल भी करके रखा हुआ था। अरे ये तो बड़ा आसान केस था। मर्डर बड़ी आसानी से मिल गया, मेहुल मर्डर के गर पहुच जाता है, लेकिन वहाँ जाके कंफ्यूस हो जाता है, एक जैसे दिखने वाले तीन भाई है, अब तीनों में से एक मर्डर है, तीनों कहते है, हमने मर्डर नहीं किया है, अब कैसे पता करेगा मेहुल, तीनों म तो इन तीनों के fingerprint से match करेगा और जिसके match हो गए वो murder है जहलिए अगली पहली देखते हैं detective मेहुल एक room में first जाता है room से बहार निकलने के लिए उसे तीन दर्वाजे दिखते हैं एक दर्वाजे के पीछे चंगली शेर है जिसने door को block करके रखा है अब समस्या ये है कि हमें ये नहीं पता कौन से दर्वाजे के पीछे क्या है अब क्या करेंगा मेहुल कैसे बहार आएगा चलिए इसका अंसर देखते है ध्यान से देखिए दर्वाजे के नीचे gap है आईज दीरे दीरे पिगलना शुरू हो जाएगा और पानी बनके दर्वाजे से भारारा शुरू हो जाएगा ये डेख मेहुल समझ जाएगा कि कौन से दर्वाजे के पीछे आईज है मेहुल आइस पिगलने का वेट करेगा और फिर उस दर्वाजे से निकल जाएगा चलिए अगली पहली रिखते हैं इस पिच्चर को ध्यान से देखिए और मुझे बताईए मेहुल की कितनी बहने हैं सोचिए और मुझे आपका आंसर कमेंट करके बताए राइट हैंड में पहने जाती है और राइट हैंड में उसने दो राखी पहनी हुई है मतलब मेहुल की दो बहने हैं ऐसी और पहलियों के लिए डिटेक्टिव मेहुल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजे थैंक यू